Skill Success. Then guys NEET 2020 को लेकर The Indian Express में एक न्यूज़ आर्टिकल छपा है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उस आर्टिकल में क्या बताया गया है? उस आर्टिकल में बताया गया है कि NEET Postpone को लेकर जो रश चल रहा है स्टूडेंट्स के बीच, एस्पिरेंट्स के बीच, उसके पीछे का कारण क्या है, स्टूडेंट्स क्यों चाहते हैं कि NEET जो है वो पोस्टपोन हो एंड सरकार इस पर क्यों ध्यान नहीं दे रही है। तो इसको लेकर पूरा का उन्होंने कंप्लीट एक्सप्लेन किया है, तो वो मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा मुझे वो आर्टिकल। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहले बोला गया है कि अब NEET के लिए क्यों दौड़े एस्पिरेंट्स। महाराष्ट्र सरकार ने जो है वो अंतिम वर्ष के छात्रों की परीक्षाओं को भी रद्द कर दिया है, जहां अन्य परीक्षाओं की तुलना में कम छात्रों का नामांकन होता है। देखिए, महाराष्ट्र सरकार के जो फाइनल ईयर एग्जाम्स थे, उनके जो एग्जाम्स हैं उनको पोस्टपोन कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है। अगर उनके एस्पिरेंट्स की संख्या देखें तो NEET और जेई की एस्पिरेंट्स की संख्या से बहुत ज़्यादा कम है। आगे की बात की जाए तो अंडर ग्रेजुएट इंजीनियरिंग और मेडिकल प्रोग्राम के लिए राष्ट्रीय स्तर की प्रवेश परीक्षा देने के लिए सिर्फ एक महीने का और समय बाकी है, लेकिन उम्मीदवारों को परीक्षाओं के लिखने के बारे में परेशान होना पड़ता है और मानव संसाधन विकास मंत्री और मंत्रालय के ट्विटर हैंडल पर पानी भर गया है। ऐसा क्यों बोला गया है उसके बारे में भी आगे एक्सप्लेन किया है। पिछले दो दिनों में MHRD मंत्री रमेश कुमार पोखरियाल और एचआरडी मंत्रालय दोनों अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शिक्षा में सत्तारूढ़ सरकार की उपलब्धियों का प्रचार कर रहे हैं। वे विभाग द्वारा सफलतापूर्वक किए गए विभिन्न कार्यों कार्यक्रमों को पोस्ट कर रहे हैं, लेकिन जो छात्र हैशटैग हेल्थ ओवर एग्जाम और हैशटैग पोस्टपोन NEET जेई जैसे अभियानों के साथ जेई और NEET परीक्षाओं को स्थगित करने की अपनी मांगों पर के बीच में अड़े हुए हैं। गाइस, अगर आप डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट जाकर चेक करेंगे ना, तो इनका कहना साफ है, बीजेपी, मैं किसी एक पर्टिकुलर पार्टी के फेवर में नहीं हूं, लेकिन फिर भी मैं बोलना चाहूँगा कि उनको सिर्फ इससे मतलब है कि बीजेपी क्या काम कर रही है और उन, उन काम को सोशल मीडिया पे हाईलाइट किया जाए। वो क्या कर रहे हैं कि हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री हैं उनके द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं, बीजेपी द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं, सिर्फ उनको हाईलाइट किए जा रहे हैं, लेकिन उनकी हर एक पोस्ट पर जो स्टूडेंट्स द्वारा hashtag health over exam, hashtag NEET postpone NEET JEE ऐसे कुछ अभियान चले हुए हैं, उन पर कोई भी आप आज तक उन्होंने बयान नहीं दिया है। एक तीन से चार मिनट का वीडियो भी उनको उन्होंने बनाकर नहीं दिया है कि आपने जो अभियान चला रखा है इसके पीछे का क्या कारण है, वो कारण आप हमें बताइए, कि वो पूरा का पूरा एक्सप्लेन। मुझे लगता है कि उनको एक बार एक्सप्लेन करना चाहिए स्टूडेंट्स के इस मांग को लेकर। इतनी ज़्यादा मांग उठ रही है तो इसके पीछे का कोई ना कोई कारण तो होगा। ठीक है, आगे और भी कुछ है मेरे आपके लिए। कुछ ने चरणबद्ध तरीके से स्कूल खोलने की सरकार की योजना पर भी सवाल उठाए। ऋतिक जैन ने कहा कि जुलाई में जेईई मेंस और NEET का आयोजन क्यों किया गया, जहां तक कि कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। छात्रों ने चेंज डॉट ओ आर जी पर एक ऑनलाइन याचिका भी शुरू की, जिसमें बुधवार शाम तक यानी कि 24 घंटे 24 घंटे भी नहीं थे 12 घंटे ही मान लीजिए, उसमें 1.6 लाख से अधिक साइन, पिटीशन साइन हुई है। बोर्ड का प्रवेश और जुलाई में प्रवेश परीक्षा एक निर्णय होगा जो केंद्र सरकार को बाद में पछतावा होगा, जोरदार शब्दों में अपील की गई है। गाइज, अब MHRD, NTA और हमारी गवर्नमेंट को ये भी सोचना चाहिए कि जिस पिटीशन पर 12 घंटे में 1.6 लाख सिग्नेचर हो चुके हैं तो उसके पीछे का कोई तो रीज़न रहा होगा। इतने पेरेंट्स, इतने स्टूडेंट्स अगर इसके फेवर में हैं तो इसके पीछे का कोई तो कारण है। तो इस पर सरकार अभी तक कुछ भी ध्यान नहीं दे रही है। देखिए, अगर आपको पोस्टपोन नहीं करना है तो वो एक अलग बात है, लेकिन इस पर कुछ अपने विचार तो प्रकट करें। सरकार इसके रिस्पेक्ट में कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रही है, कोई भी जवाब नहीं दे रही है। बस एक और सिर्फ एक बात पर अड़ी हुई है कि 1 से 15 जुलाई को आपके सीबीएसई के एग्जाम है, 18 से 23 जुलाई आपके जेई के एग्जाम है और 26 जुलाई को आपका नीट का एग्जाम है। उसके आगे महाराष्ट्र सरकार ने अंतिम वर्ष के छात्रों की परीक्षाओं को भी रद्द कर दिया गया है। जहां तक कि अगर सरकार केंद्रों के अंदर सामाजिक गड़बड़ी सुनिश्चित करती है तो केंद्र के बाहर की भीड़ का क्या, जल्दी क्या है और क्यों, हस्ताक्षरकर्ताओं ने ये मांग की है। जी बिल्कुल सही मांगता हूं मैं इस शब्द को कि ठीक है, सरकार ने बोला है कि हम जो एग्जाम सेंटर है उसके अंदर ज़्यादा स्टूडेंट्स, पहले जितने स्टूडेंट्स बैठते थे उसके 60% स्टूडेंट्स ही बैठाएंगे। उसके साथ साथ पूरा का पूरा सैनिटाइज किया जाएगा, स्टूडेंट्स के मुंह पर मास्क होगा, अपना अपना एक सैनिटाइजर होगा उनके पास, ठीक है। अंदर आपने कंट्रोल कर लिया, लेकिन बाहर वाली भीड़ का क्या? ऐसा तो नहीं है कि स्टूडेंट्स अकेले ही परीक्षा देने जाएंगे, ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो कि अकेले परीक्षा देने नहीं जा सकते, तो उनके साथ उनके पेरेंट्स भी आएंगे, उनकी देखभाल भी उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितनी कि आप स्टूडेंट्स की देखभाल कर रहे हैं। तो उनकी देखभाल का क्या, आप अंदर का तो मेंटेन कर रहे हैं लेकिन बाहर की मेंटेनेंस का क्या, उसका भी तो ध्यान में रखना होगा। तो इस पर कोई भी विचार नहीं लिया जा रहा है। उसके बाद अगर बात की जाए तो हाथापाई में जोड़ने के लिए एक अनुमोदित नीट परीक्षा के पुनर्निर्धारण के बारे में सोशल मीडिया पर फर्जी संदेश तैरने लगे। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने स्पष्ट किया कि परीक्षा स्थगन करने पर कोई सलाह नहीं दी गई है। नीट परीक्षा 26 जुलाई और जेईई मेन 18 से 23 जुलाई को आयोजित की जाएगी। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक अपील को खारिज कर दिया, एसएसएलसी की जो परीक्षा है उसको आयोजित करने की भी अनुमति दे दी है। तो गाइज ये कुछ एक इंपॉर्टेंट थिंग्स थे, कुछ एक इंपॉर्टेंट थॉट्स थे जो मैंने आप सभी से शेयर किए और The Indian Express के एक न्यूज़ आर्टिकल में छापे गए हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट लगा। एंड गाइज आप भी अगर इसके फेवर में हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपना फेवर जो है वो जरूर स्पष्ट करें। अगर आपको लगता है कि नीट का एग्जाम 26 जुलाई को ही होना चाहिए, अगर आप रिस्क लेने के तैयार के लिए तैयार हैं, अगर आप एग्जाम का प्रेशर और कोरोना वायरस का प्रेशर दोनों मेंटेन कर सकते हैं तो आप वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं। ठीक है गाइस, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आगे भी इस चैनल पर आप सभी को मिल सके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.